बच्चों, पिछले अध्याय में आपने आव्यूह पढ़ा। आव्यूह से संबंधित अवधारणाओं को पढ़ने के बाद आपने उससे संबंधित प्रश्नों को हल किया। इस अध्याय में हम पढ़ेंगे सारणिक। सारणिक से संबंधित अवधारणाओं को पढ़ने के बाद हम उसका अनुप्रयोग देखेंगे, जहां पर हम देखेंगे कि उपसारणिक क्या होता है, सहखंडज क्या होता है और इन दोनों का उपयोग करके सारणिक के प्रगुण किस प्रकार आते हैं या फिर सारणिक के प्रगुण क्या-क्या होते हैं। और फिर सारणिक के प्रगुणों का उपयोग करके हम देखेंगे कि सारणिक को बिना हल किए सिर्फ प्रगुण का उपयोग करके भी सरल किया जा सकता है।
एक चर वाले समीकरण निकाय a one x plus b one equal to zero, a two x plus b two equal to zero, इसे यदि समीकरण एक और दो नाम दे करके आ, हम सोचें कि यदि a one is not equal to zero और a two is not equal to zero, तब समीकरण एक से हम यह लिख सकते हैं कि a one x plus b one equal to zero ये हमें आगे देगा a one x equal to minus b, और सरल करें तो हमें मिलेगा x equal to minus b one upon a one. इसे हम समीकरण तीन नाम देते हैं। अब यदि समीकरण दो को इसी प्रकार हल करें तो हमें मिलेगा a two x equal to minus b two और x equal to minus b two upon a two. इसे समीकरण चार नाम देते हैं। समीकरण तीन और चार इन दोनों में x के मान दिए गए हैं, तो समीकरण तीन और चार से हम यह लिख सकते हैं कि minus b one upon a one equal to minus b two upon a two. अब दोनों तरफ ऋण चिन्ह है, कैंसिल कर सकते हैं और तिर्यक गुणा करेंगे तो हमें यह मिल जाएगा a two b one equal to a one b two या फिर a one b two minus a two b one equal to zero. पक्षांतर करने पर यह हमें प्राप्त हुआ है। इसे समीकरण पांच नाम देते हैं। अब समीकरण पांच को सुविधा के लिए हम कुछ इस तरीके से लिख सकते हैं, a one a two b one b two, और ये DETERMINANTS का साइन है, या इसी को हम सारणिक के नाम से जानते हैं। तो इसे हम लिखेंगे कि determinants a one a two b one b two equal to a one b two minus a two b one. इसे समीकरण छह नाम देते हैं। तो समीकरण छह में हमने जो प्रदर्शित किया है या निरूपित किया है यह सारणिक कहलाता है और इसका एक निश्चित संख्यात्मक मान होता है जो कि आपको हल करने पर प्राप्त होगा। सारणिक में प्रयुक्त a one a two b one b two सारणिक के अवयव कहलाते हैं। इसी प्रकार दो चरों वाले रैखिक समीकरण निकाय हम लिख सकते हैं a one x plus b one y plus c one equal to zero, a two x plus b two y plus c two equal to zero और a three x plus b three y plus c three equal to zero.
और यदि हम इस पर x और y का विलोपन करें तो हमें कुछ समीकरण इस प्रकार प्राप्त होगा। A one B two C three minus A one B three C two plus A two B three C one minus A two B one C three plus A three B one C two minus A three B two C one equal to zero. समीकरण एक और दो को आप हल कीजिए, x और y का जो मान मिलेगा उसे आप समीकरण तीन में रख देंगे, तो अब आपको यह समीकरण सात प्राप्त होगा। तो सुविधा के लिए समीकरण सात को हम डिटर्मिनेंट या सारणिक के रूप में कुछ इस प्रकार लिख सकते हैं। A one, A two, A three, B one, B two, B three और C one, C two, C three, ये सारणिक के अवयव हैं और हमने इसे रो के फॉर्म में पढ़ा है कि A one, A two, A three पहले रो में है, दूसरे रो में B one, B two, B three और तीसरे रो में C one, C two, C three equal to zero. और इसे आप सरल करें या फिर जो समीकरण सात से ही हमने ये सारणिक बनाया है तो आप लिख सकते हैं कि determinants या सारणिक A one, A two, A three, B one, B two, B three, C one, C two, C three equal to A one, B two, C three minus A one, B three, C two plus A two, B three, C one minus A two, B one, C three plus A three, B one, C two minus A three, B two, C one. समीकरण आठ। समीकरण आठ के बाईं ओर जो है यह सारणिक है, जिसका संख्यात्मक मान समीकरण आठ के दाईं ओर हल करने पर प्राप्त होता है। यहां पर प्रयुक्त A one, A two, A three, B one, B two, B three तथा C one, C two, C three सारणिक के अवयव कहलाते हैं। पंक्ति या फिर रो, किसी सारणिक में बाईं ओर से दाईं ओर के क्षैतिज अवयव पंक्ति का निर्माण करते हैं। सारणिक के ऊपर से नीचे की ओर विभिन्न पंक्तियों को क्रमशः R one, R two, R three इस प्रकार प्रदर्शित करते हैं। तो उक्त सारणी A one, A two, B one, B two में प्रथम पंक्ति आर वन के अवयव ए वन और ए टू है। इसी प्रकार द्वितीय पंक्ति are to के अवयव बी वन और बी टू है। स्तंभ या कॉलम, किसी सारणिक में ऊपर से नीचे ऊर्ध्वाधर अवयव स्तंभ का निर्माण करते हैं। सारणिक के बाईं ओर से दाईं ओर विभिन्न स्तंभों को C one, C two, C three इस प्रकार प्रदर्शित करते हैं। सारणिक A one, A two, B one, B two में प्रथम स्तंभ सी वन के अवयव ए वन और बी वन है। इसी प्रकार द्वितीय स्तंभ सी टू के अवयव ए टू और बी टू है।
कोटि या ऑर्डर। N पंक्तियों और n स्तंभों वाले सारणिक को nवे कोटि का सारणिक कहते हैं। जिस प्रकार आप आव्यूह में पढ़ चुके हैं कि अलग-अलग अवयवों की स्थिति को हम किस प्रकार लिखते हैं, तो यहाँ पर हम nth कोटि का एक सारणिक दर्शा रहे हैं। A one one, A one two, A one three, इस प्रकार ए वन एन लास्ट अवयव, प्रथम पंक्ति का लास्ट अवयव। इसी प्रकार A two one, A two two, A two three up to A two N, और अंत में जो हमारा रो होगा ये होगा A N one, A N two up to A N N. तो कुछ रैंडम एग्जांपल्स लेते हैं, जैसे कि ए टू थ्री, तो पहला जो अवयव है यह रो की संख्या पर को प्रदर्शित करता है और दूसरा अवयव कॉलम को प्रदर्शित करता है। इसका मतलब यह कि ए टू थ्री मतलब दूसरा रो और तीसरा कॉलम। इसी प्रकार ए टू टू का मतलब है दूसरा रो और दूसरा कॉलम। इस प्रकार यदि दूसरा सारणिक लें A one, A two, B one, B two, इसे द्वितीय कोटि का सारणिक कहते हैं। और सारणिक A one, A two, A three, B one, B two, B three, C one, C two, C three, इसे तृतीय कोटि का सारणिक कहते हैं। ध्यान देने वाली बात यह है कि सारणिक में पंक्तियों व स्तंभों की संख्या जो होती है वह समान होती है। तो सामान्यतः सारणिक को डेल्टा या जो त्रिभुज का चिन्ह बनता है अथवा डी के द्वारा प्रदर्शित किया जाता है। मुख्य विकर्ण के अवयव। किसी सारणिक में बाईं हाथ वाले कोने से प्रारंभ करके विकर्ण के अनुदिश लिए गए अवयव मुख्य विकर्ण के अवयव कहलाते हैं। उदाहरण के तौर पर सारणिक A one, A two, B one, B two में ए वन और बी टू यह मुख्य विकर्ण के अवयव हैं। इसी प्रकार सारणिक A one, A two, A three, B one, B two, B three, C one, C two, C three में ए वन, बी टू और सी थ्री यह मुख्य विकर्ण के अवयव हैं। और इसी प्रकार nth कोटि के सारणिक में A one one, A two two, A three three, A four four and up to A N N यह मुख्य विकर्ण के अवयव हैं। अब देखते हैं कि सारणिक का प्रसार किस प्रकार करते हैं। तो द्वितीय कोटि के सारणिक का प्रसार, expansion of determinant of second order. तो A one, A two, B one, B two यह द्वितीय कोटि का सारणिक है। जैसा कि हम ऊपर देख चुके हैं कि इसका जो मान होता है यह A one B two minus A two B one होता है।
तो A1 B2 यह मुख्य विकर्ण के अवयव हैं। तो चित्र रूप में यदि इसे हम समझें तो आप देख पा रहे हैं कि A1 और B2 का गुणा पहले किया जा रहा है और फिर ऋण चिन्ह लगा करके या फिर घटाया जा रहा है B1 और A2 को गुणा करने पर जो प्राप्त हो रहा है उसे। तो इस प्रकार हम यह लिख सकते हैं कि द्वितीय कोटि के सारणिक का मान बराबर मुख्य विकर्ण के अवयवों का गुणनफल ऋण शेष अवयवों का गुणनफल। या फिर यदि इसे आप चिन्ह से प्रदर्शित करें तो धन चिन्ह वाले तीर के अवयवों का गुणनफल ऋण ऋण चिन्ह वाले तीर के अवयवों का गुणनफल। तो इस प्रकार द्वितीय कोटि के सारणिक का प्रसार A11, A12, A21 और A22 का जो प्रसार है उसे हम लिखेंगे A11 into A two two minus A two one into A one two. चलिए आइए देखते हैं इससे संबंधित कुछ प्रश्न।
सारणिक का मान ज्ञात कीजिए जिसके अवयव हैं two x plus three, x plus two, यह द्वितीय कोटि का है और यह है टू एक्स प्लस वन और एक्स प्लस वन। तो आपको ये पता है कि सारणिक को हम कैसे हल करते हैं। इसमें इस अवयव का गुणा इस अवयव के साथ किया जाएगा और फिर ऋण चिन्ह के साथ इसका गुणा इसके साथ किया जाएगा। तो इसका मतलब ये कि two x plus three into x plus one minus x plus two into two x plus one. आगे इसको सॉल्व करते हैं तो इसका मतलब ये कि टू एक्स का मल्टीप्लाई पहले एक्स प्लस वन के साथ होगा, फिर थ्री का मल्टीप्लाई एक्स प्लस वन के साथ होगा, फिर माइनस एक्स और, और टू एक्स प्लस वन, फिर minus two, two x plus one. Multiply करते हैं, two x into x that is two x square plus two x plus three x plus three minus two x square minus x minus two two four हो जाएगा, फोर एक्स माइनस टू। देखिए टू एक्स स्क्वायर पॉजिटिव है, टू एक्स स्क्वायर यहाँ पर निगेटिव है। इसी तरीके से टू एक्स प्लस ये दोनों पद कैंसिल हो जाएगा, ये पद और ये पद कैंसिल हो जाएगा। Two x plus three x five x और ये माइनस फोर एक्स और माइनस एक्स ये फाइव एक्स हो गया, ये भी कैंसिल हो गया। थ्री माइनस टू करेंगे तो आपको मिल जाएगा वन। तो मान ले कि यदि इसकी वैल्यू डेल्टा है तो डेल्टा इक्वल टू आपको मिल रहा है वन और यही इस सारणिक का हल है।
इसमें एक दूसरा सारणिक दिया गया है कि टू प्लस थ्री आयोटा और ये है फोर और फिर वन और टू माइनस थ्री आयोटा। आपको ये पता है कि आयोटा जो है इसकी वैल्यू होती है square root over minus one, काल्पनिक संख्या, काल्पनिक संख्या या समित संख्या में आपने इसको पढ़ा था। तो जैसे हम लोग सामान्यतः हल करते हैं किसी सारणी को, वैसे ही हल करना है। इस पद का गुणा इस पद के साथ करना है, फिर ऋण चिन्ह लगाएंगे और इसका गुणा इसके साथ करेंगे। तो आप लिखेंगे two plus three iota into two minus three iota minus four into one that is four. अब ये a plus b into a minus b, a square minus minus b square और ये माइनस फोर, टू का स्क्वायर करेंगे मिल जाएगा four minus nine iota square और ये minus four, plus four minus four cancel हो जाएगा, माइनस नाइन और आयोटा स्क्वायर की वैल्यू होती है माइनस वन, चूँकि iota square equal to minus one होता है। ये वैल्यू पुट करेंगे अल्टीमेटली मिल जा रहा है नाइन और यही इस सारणिक का हल है। अगला प्रश्न दिया है कि यदि द्वितीय कोटि का सारणिक है, इसके अवयव हैं एक्स तीन पाँच दो एक्स बराबर पाँच ऋण चार पाँच तीन, ये सारणिक है, तो x का मान ज्ञात कीजिए। तो इसे हम हल करते हैं। दिया गया है कि ये x three और फाइव और टू एक्स, ये सारणिक जो है ये दूसरे सारणिक के बराबर है फाइव माइनस फोर फाइव थ्री। यहाँ पर हमको x का मान ज्ञात करना है। तो जिस तरीके से हम सारणी को सरल करते हैं उसी तरीके से सरल करेंगे। x और टू एक्स का गुणा करेंगे तो आपको मिल जाएगा फाइव और थ्री का मल्टीप्लाई करेंगे तो मिल जाएगा फिफ्टीन इक्वल टू, यहाँ पर भी पाँच और तीन का गुणा करेंगे मिल जाएगा पंद्रह ऋण पाँच और चार का गुणा करेंगे बीस, और ये ऋण चिन्ह पहले से है तो ये ऋण बीस। आगे सरल करेंगे तो मिल जाएगा two x square minus fifteen equal to fifteen और माइनस और माइनस प्लस ट्वेंटी। सॉल्व करेंगे आपको मिल जाएगा थर्टी फाइव माइनस फिफ्टीन इधर पॉजिटिव है, पक्षांतर करेंगे तो उधर पॉजिटिव हो जाएगा। Two x square equal to thirty five plus fifteen, solve करेंगे मिल जाएगा फिफ्टी। तो two x square equal to fifty, तो एक्स स्क्वायर इक्वल टू मिल जाएगा आपको ट्वेंटी फाइव, और x square equal to twenty five का मतलब ये कि x equal to plus minus five, क्योंकि माइनस फाइव का स्क्वायर भी ट्वेंटी फाइव होता है और प्लस फाइव का स्क्वायर भी ट्वेंटी फाइव होता है। तो इस प्रश्न के लिए उत्तर है x equal to plus minus five. अगला एक सारणिक दिया गया है और उसका मान हमें ज्ञात करना है वन ओमेगा तो यह द्वितीय कोटि का एक सारणिक दिया गया है, वन ओमेगा और ओमेगा और माइनस ओमेगा, जहाँ पर ओमेगा जो है वह इकाई के घनमूल है। तो आपने पढ़ा है कि इकाई के घनमूल, जहाँ पर हमें मिलता है वन ओमेगा और ओमेगा स्क्वायर, ये इकाई के तीन घनमूल हैं। और इसके बारे में दो महत्वपूर्ण गुणधर्म है जो कि आपको ज्ञात होना चाहिए। पहला ये कि one plus omega plus omega square equal to zero होता है, और दूसरा कि omega cube equal to one होता है। तो इससे एक प्रॉपर्टी निकल करके सामने आती है कि omega square equal to one upon omega आप लिख सकते हैं, या फिर omega equal to one upon omega square लिख सकते हैं। तो ये दो बातें आपको ज्ञात होनी चाहिए, फिर इसको आप सरल कर सकते हैं। तो नॉर्मल जिस तरीके से सारणिक को हल करते हैं वो उस तरीके से सरल करना है। वन और माइनस ओमेगा को गुणा करेंगे तो मिल जाएगा माइनस ओमेगा, फिर माइनस चिन्ह ओमेगा और ओमेगा का गुणा करेंगे मिल जाएगा ओमेगा स्क्वायर। अब इसमें से यदि आप माइनस को कॉमन लेते हैं तो ओमेगा प्लस ओमेगा स्क्वायर आ जाएगा। देखिए ओमेगा प्लस ओमेगा स्क्वायर, यहाँ से इसको पक्षांतर करेंगे तो omega plus omega square equal to minus one मिल जाएगा। तो इसे आप लिखेंगे माइनस ऑफ माइनस वन और माइनस और माइनस प्लस वन। और चूंकि आपको पता है कि one plus omega plus omega square equal to zero होता है, तो इस प्रॉपर्टी से इस सारणिक का जो मान है यह एक प्राप्त हुआ।